Hello students, Drishya Success Academy online classes में एक बार पुनः आपका स्वागत है। मैं विशाल सर एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। आज मैं अपने जो कोर ग्रुप इंग्लिश के स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो बीए के हों, B.Sc के हों, B.Com के स्टूडेंट्स हों, जो कि हमारे सेमेस्टर फर्स्ट में आए हैं, नई शिक्षा नीति के अनुसार उनका एक यूनिक सिलेबस बना दिया गया है, ठीक है ना। मैंने कुछ शॉर्ट स्टोरीज़ के वीडियोस आपको दिए हैं, तो कुछ ब-, मेरे स्टूडेंट जो हैं उन्होंने कमेंट में मुझसे कहा था कि सर एक बार सिलेबस समझा दीजिए। तो आज मैं आपको सेमेस्टर फर्स्ट इंग्लिश का सिलेबस लेकर आया हूं। ये सिलेबस बीए फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट्स के लिए भी है, B.Sc फर्स्ट ईयर वाले, B.Sc फर्स्ट सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए भी है और B.Com फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए भी है, ठीक है ना, जिन्होंने अंग्रेजी विषय लिया है। दूसरी बात, <clears throat> कई स्टूडेंट्स इस बात से मैं भी कंफ्यूज हैं कि सर लिटरेचर और जनरल इंग्लिश, तो अब मैं यहाँ ये एक और चीज़ क्लियर कर दूं कि अब नई शिक्षा नीति के अनुसार जो आपका नया सिलेबस आया है उसमें लिटरेचर और जनरल अलग नहीं है, ठीक है ना। ये सिलेबस जो मैं आज आपको दे रहा हूँ, यही सिलेबस आपका एकमात्र सिलेबस है और इंग्लिश जो है उसमें ना जर्नल है ना लिटरेचर, अब सिर्फ इंग्लिश को इंग्लिश के नाम से जाना जाएगा। क्लियर साहब? तो देखिए syllabus of English BA BSc BCom semester first, उसके बाद लिखा है नाम, यानी कि इस पेपर का अगर नाम पूछ लिया जाए, टाइटल ऑफ द पेपर, तो टाइटल ऑफ द पेपर है आपका English prose and writing skills. क्या नाम है साहब? English prose and writing skill. This is the title of your paper of English semester first, English prose and writing skills. अब आप ये सुन लीजिए, ये जो हमारा सिलेबस है, इस सिलेबस को कुल मिलाकर आठ यूनिट्स में डिवाइड किया गया है। तो अब हम लोग एक एक यूनिट में क्या-क्या आपको पढ़ना है इस पर बात करेंगे। तो देखिए लिखा हुआ है यूनिट फर्स्ट। यूनिट फर्स्ट में मेरे स्टूडेंट्स क्या पढ़ेंगे वो देखिए, टाइटल है आपकी जो हेडिंग है यूनिट फर्स्ट का नाम an introduction to Indian writing in English. क्या नाम है? An introduction to Indian writing in English, ये आपका यूनिट फर्स्ट का नाम है। अब इसमें क्या है कि आपको वे राइटर्स पूछे जाएंगे जिन राइटर्स जो कि इंडियन राइटर्स हैं, जिन्होंने कि, अ, इंग्लिश अंग्रेजी भाषा में लेखनी की है, डेवलपमेंट ऑफ इंग्लिश राइटिंग में आप कह सकते हैं अपना सहयोग दिया है, तो उन सभी राइटर्स के बारे में इस, अ, फर्स्ट यूनिट में हमें पढ़ना है। वैसे तो राइटर्स बहुत हैं, लेकिन चूंकि इस पेपर का नाम है आपका English prose and writing skills, तो इंग्लिश प्रोज की जब हम बात करते हैं तो हम प्रोज को दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, एक शॉर्ट स्टोरी और एक प्रोज। तो हम लोग उन राइटर्स को पढ़ेंगे इंडियन राइटर्स इन इंग्लिश में जिन्होंने कि प्रोज राइटिंग की है और शॉर्ट स्टोरी राइटिंग की है, ठीक है ना। वैसे तो राइटर्स बहुत हैं, तो देखिए उसी आधार पर ये आपके सिलेबस के कुछ महत्वपूर्ण राइटर्स हैं। पहले राइटर हैं श्री अरविंदो जी, दूसरे हैं रविन्द्रनाथ टैगोर, तीसरे राइटर हैं आपके आर के नारायण, चौथे राइटर हैं के एस वेंकटरमानी, पांचवें राइटर हैं भवानी भट्टाचार्य। फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, श्री अरविंदो, रविन्द्रनाथ टैगोर, आर के नारायण, के एस वेंकटरमानी, भवानी भट्टाचार्य। चलिए और राइटर्स की बात कर लेते हैं। सिक्स नंबर पर लिखा है मैंने मुल्क राज आनंद जी, सेवन नंबर पर सरोजनी नायडू, एट नंबर पर कमला मार्कंडेय और नाइन नंबर पर नयनतारा सहगल जी। तो ये कुल नान नाइन राइटर, और मैंने एटसेट्रा भी लिख दिया है, एक आध राइटर और भी आ सकता है, ऐसा नहीं है कि कोई और राइटर ना पूछा जाए, लेकिन जहां तक है पूरी उम्मीद है कि ये जो नौ राइटर्स मैंने आपको नाम लिखाए हैं इनमें से ही एग्जाम में यूनिट फर्स्ट में से पूछा जाएगा और इनका रोल पूछा जाएगा कि इन्होंने growth of Indian writing in English में क्या किया। तो इसमें आपको ये पढ़ना है फर्स्ट यूनिट में कि ये जो राइटर्स हैं इनकी date of birth, date of death, कहाँ जन्म हुआ, इनका पूरा नाम क्या है, इनके द्वारा लिखे गए महत्वपूर्ण जो बुक्स हैं उनके नाम, ठीक, चाहे वो नॉवेल हो, शॉर्ट स्टोरीज हो, चाहे प्रोज राइटिंग हो, उनके नाम आपको याद करने हैं, कब किसका कब पब्लिकेशन हुआ है ये याद करना है। और अगर इनमें से किसी राइटर को जो भी अवार्ड्स मिले हैं, जो भी उनका अचीवमेंट है, उसको भी विशेष याद रखना है। तो ये है आपका यूनिट फर्स्ट। चलिए अब आते हैं हम लोग यूनिट सेकंड। यूनिट सेकंड नाम है इसका एलिमेंट्स ऑफ शॉर्ट स्टोरी, ठीक। इस यूनिट को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, एक तो है एलिमेंट्स ऑफ शॉर्ट स्टोरी और दूसरा नाम है इसका types of prose and prose styles, यानी कि दो पार्ट्स में ये यूनिट सेकंड डिवाइड है। क्या पहला नाम क्या है, एलिमेंट्स ऑफ शॉर्ट स्टोरी, और दूसरा है types of prose and prose style. तो एलिमेंट्स ऑफ शॉर्ट स्टोरी में क्या है, हम पढ़ेंगे प्लॉट क्या होता है, पढ़ना पड़ेगा करेक्टराइजेशन क्या होता है, तीसरा पॉइंट है नैरेटिव टेक्निक्स क्या होती हैं, ठीक है, नैरेटिव टेक्निक्स क्या होती हैं, और फोर नंबर पर आपको पढ़ना, पढ़ना पड़ेगा स्ट्रक्चर, शॉर्ट स्टोरी का स्ट्रक्चर क्या होता है, ये सब, ठीक। तो ये चार चीज़ें आपको एलिमेंट्स ऑफ शॉर्ट स्टोरी में पढ़नी है। फिर दूसरा पार्ट जो है इसका types of prose and prose style, इसमें आपको क्या पढ़ना है, पांच चीजें पढ़नी है, ऑटोबायोग्राफी, बायोग्राफी, मेमोयर, ट्रेवलोग और पीरियोडिकल ऐसे। क्या क्या पढ़ने हैं, ऑटोबायोग्राफी, बायोग्राफी, मेमोयर, ट्रेवलोग और पीरियोडिकल ऐसे। दूसरी बात मैं आपको यूनिट फर्स्ट के बारे में बता जरा बता दूं। यूनिट फर्स्ट में जो भी राइटर्स मैंने आपके सामने लिखे हैं, आपको अगर इन राइटर्स को पढ़ना है तो मेरे यूट्यूब चैनल के आप प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहां जब आप इंडियन राइटर्स का कॉलम खोलेंगे तो उसमें आपको इन सभी राइटर्स के बारे में डिटेल स्टडी करने को मिल जाएगी, ठीक है ना साहब। चलिए और उसके बाद पीरियोडिकल एसेज के बाद दो चीज़ें और भी हैं इसमें, सॉरी, एक है सिक्स नंबर पर आपको अध्ययन करना पड़ेगा फॉर्मल एसे और सेवन नंबर पर पर्सनल एसे। तो कुल मिलाकर सात चीज़ें आपको पढ़नी है यूनिट सेकंड में, ठीक है, प्रोस स्टाइल से संबंधित। चलिए अब आती है यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड का नाम है आपकी प्रोज डिवाइस। क्या नाम है साहब? प्रोज डिवाइस। अब ये प्रोज डिवाइस क्या चीज़ होती है? तो प्रोज डिवाइस में आपको लोग पढ़ेंगे कि प्रोज राइटिंग करते समय कौन कौन सी चीज़ें यूज होती हैं। तो पहले थीम, दूसरे नंबर पर आता है पॉइंट ऑफ व्यू, तीसरे नंबर पर सेंटेंस पैटर्न, चौथे नंबर पर इमेजरी, फिर पाँचवें नंबर पर टोन और मूड, फिर सिक्स नंबर पर एनालॉगी, सेवन नंबर पर एनेक्डोट, एट नंबर पर एंटीथेसिस, नाइन नंबर पर एफोरिज्म, टेन नंबर पर डिक्शन, इलेवन नंबर पर इन्वर्सन और ट्वेल्व नंबर पर ह्यूमर एंड पैथोस। तो प्रोज डिवाइस जो यूनिट थर्ड है आपकी, उसमें आपको इन सब चीज़ों का अध्ययन करना है। थीम क्या होती है, पॉइंट ऑफ व्यू क्या होता है, सेंटेंस पैटर्न क्या होता है, इमेजरी, टोन और मूड क्या होते हैं, एनालॉगी क्या होता है, एनेक्डोट क्या होता है, एंटीथीसिस, एफोरिज्म क्या है, डिक्शन क्या है, इन्वर्जन क्या है, ह्यूमर एंड पैथोस क्या है। मैं इन सब के लिए आपको विस्तारित रूप से वीडियो दूंगा, बस आप लोग मेरे चैनल से जुड़े रहिए। चलिए नेक्स्ट आता है unit number four. Unit number four जो है उसका नाम है short story. Unit number four क्या है? Short story. तो इसमें यूनिट नंबर फोर में आपको कुल तीन शॉर्ट स्टोरीज पढ़नी है। पहली शॉर्ट स्टोरी है the last leaf, O Henry के द्वारा लिखी गई। दूसरी शॉर्ट स्टोरी है द लेमेंट, एंटन चेकोव के द्वारा लिखी गई। और तीसरी शॉर्ट स्टोरी है the terror, Guy de Maupassant के द्वारा लिखी हुई। ठीक है ना। फिर सुन लीजिए, तीन शॉर्ट स्टोरी आपको पढ़नी है, the last leaf O Henry के द्वारा, द लेमेंट एंटन चेखोव के द्वारा और the terror Guy de Maupassant के द्वारा। ये तीनों शॉर्ट स्टोरी मैं आपको करा चुका हूँ। मैंने आपको, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, first semester syllabus short stories नाम से वो आपका फोल्डर है, आप उसको खोलेंगे तो ये सभी शॉर्ट स्टोरी आपको पढ़ने को मिलेंगी, यूनिट फोर और फाइव दोनों में जो शॉर्ट स्टोरीज हैं। ठीक है, अब यूनिट फाइव जो है उसका नाम भी शॉर्ट स्टोरी है। फोर और फाइव में दोनों में डिफरेंस ये है, यूनिट नंबर फोर जो है उसमें जो शॉर्ट स्टोरी और राइटर्स हैं उनके, वो आपके फॉरेनर हैं, यानी कि इंग्लैंड के हैं, और जो यूनिट सॉरी इंग्लैंड के हैं, रसिया के हैं और फ्रांस के हैं, यानी कि फॉरेनर हैं। जबकि जो यूनिट नंबर फाइव में शॉर्ट स्टोरीज हैं वो इंडियन राइटर्स के द्वारा लिखी गई शॉर्ट स्टोरीज हैं, जिसमें पहली शॉर्ट स्टोरी है द बार्बर्स ट्रेड यूनियन, जिसको लिखने वाले लेखक का नाम है मुल्क राज आनंद जी। दूसरी यूनिट, दूसरा शॉर्ट स्टोरी है अंडर द बेनियन ट्री, जिसको कि आर के नारायण साहब जी ने लिखा है। और थर्ड है गेम्स एट ट्विलाइट, जिसको लिखा है अनीता देसाई जी ने। फिर सुन लीजिए, the barbers trade union Mulk Raj Anand, under the banyan tree R K Narayan, games at twilight Anita Desai. तो ये आपकी पांच यूनिट इस प्रकार से होती हैं। चलिए अब आते हैं हम लोग सिक्स यूनिट पर। ये क्या है?
तो सिक्स यूनिट का नाम है आपकी प्रोस, जैसा कि लिखा हुआ है नाम, यूनिट सिक्स प्रोस, ठीक है ना। यूनिट सिक्स का टाइटल है आपका प्रोस। <clears throat> अब इसमें आप लोगों को चार प्रोस पढ़ने हैं, ठीक है ना, चार एसेज पढ़ने हैं और चार एसेज यानी कि चार एसेस्ट पढ़ने हैं। तो देखिए पहली आपका नाम है एसे का ऑफ स्टडीज़, जिसको लिखा है फ्रांसिस बेकन साहब ने, ठीक। मैं जल्दी ही आपको ये वीडियो देने वाला हूँ, हो सकता है कल ही मैं आपको ये वीडियो दूँ। ऑफ स्टडीज़ फ्रांसिस बेकन। दूसरा है ड्रीम चिल्ड्रन चार्ल्स लैम। तीसरा है sir Roger at church essay, जिसको जोसेफ एडिसन साहब ने लिखा। और चौथा है ऑन स्माइल्स ऐसे, जिसको एजी गार्डनर साहब ने लिखा है। फिर सुन लीजिए ऑफ स्टडीज़, जिसको फ्रांसिस बेकन ने लिखा, ड्रीम चिल्ड्रन चार्ल्स लैम के द्वारा लिखा गया ऐसे, sir Roger at Church Joseph Addison के द्वारा और ऑन स्माइल्स एजी गार्डनर के द्वारा। तो ये आपको यूनिट सिक्स में प्रोज, जिसका नाम है टाइटल, उसमें ये चार एसेज और उन एसेस्ट के बारे में पढ़ना है, ठीक। फिर आता है हमारा यूनिट नंबर सेवन। चलिए यूनिट सेवन की बात कर लेते हैं। यूनिट सेवन का नाम भी है प्रोज, तो वही डिफरेंस है जो शॉर्ट स्टोरी में हम लोगों ने यूनिट फोर्थ और फिफ्थ में डिफरेंस देखा था। फोर्थ में फॉरेन राइटर और फिफ्थ में इंडियन राइटर। तो यूनिट सिक्स में फॉरेन एसेस्ट और यूनिट सेवेंथ जो है हमारी, उसमें आपके इंडियन एसेस्ट। तो पहला है प्रोफेसर फॉर वुमेन, लिखने वाली लेखिका का नाम है Virginia Woolf. Profession for women, profession for women Virginia Woolf. दूसरा है patriotism beyond politics and religion, बहुत अच्छी स्टोरी है, बहुत अच्छा ये ऐसे है, patriotism beyond politics and religion. और आपको राइटर समझ में आ जाएगा, आ गए होंगे, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा लिखी गई ये ऐसे है, patriotism beyond politics and religion, ठीक, इसका अध्ययन आपको करना है। तीसरा है टैगोर एंड his India, लिखने वाले लेखक का नाम है भारत के बहुत बड़े लेखक एसेस्ट अमर्त्य सेन जी, ठीक है ना, टैगोर एंड his India किसने लिखा? अमर्त्य सेन जी ने, इसका अध्ययन आपको करना है। और चौथा ऐसे आपको पढ़ना है opportunity for youth, opportunity for youth जिसको लिखा है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने, डिस्कवरी ऑफ इंडिया से ये चैप्टर लिया गया है, अपॉर्चुनिटी फॉर यूथ। तो ये आपकी सेवन यूनिट्स हो गई टोटल, ठीक, जिसमें कि आपने शॉर्ट स्टोरी और प्रोज की दो दो यूनिट हो गई। अब आती है हमारी लास्ट यूनिट, ठीक, Unit number eighth. Unit eight जो है वो है, उसका टाइटल है computer and writing skills in India, sorry in English, computer and writing skills in English, ये टाइटल है या यूनिट नंबर एट का, ठीक है ना, ये नाम है। अब इसमें पढ़ना क्या क्या है आपको वो समझिए। पहला पढ़ना है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, ठीक है, कंप्यूटर आप सब जानते ही होंगे, तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के बारे में पढ़ना है। दूसरा आपको पढ़ना है लेटर राइटिंग, क्योंकि राइटिंग स्किल भी इसमें नाम शामिल है। लेटर राइटिंग, लेटर राइटिंग में आपको फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों प्रकार के लेटर आपको पढ़ने हैं। तीसरे नंबर पर आपको पढ़ना है इस, इस यूनिट में रेज्यूम।
रेज्यूम कैसे बनाया जाता है, सीवी राइटिंग कैसे लिखी जाती है, लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस कैसे लिखे जाते हैं, लेटर ऑफ रेजिग्नेशन कैसे लिखे जाते हैं, और एक चीज़ राइट टू इंफॉर्मेशन आरटीआई वाले पत्र जो हैं वो कैसे लिखे जाते हैं, ये सब आपको इस राइटिंग स्किल इन इंग्लिश वाली यूनिट में सीखना है, ठीक है ना। उसके बाद फोर्थ और लास्ट जो है उस वो है आपकी ऑनलाइन राइटिंग। ऑनलाइन राइटिंग जैसे कि हम लोग ऑनलाइन रहते हैं तो ऑनलाइन लेखनी करते हैं, तो जिसमें ब्लॉग लिखना, कंटेंट लिखना, राइटिंग, कंटेंट राइटिंग करना, ईमेल राइटिंग करना, तो ये कैसे की जाती है आपको इस यूनिट में ये सब भी पढ़ने को मिलेगा। तो ये कुल मिलाकर आठ यूनिट्स हैं जो कि फर्स्ट सेमेस्टर के जो स्टूडेंट्स हैं जिनके पास इंग्लिश एज अ सब्जेक्ट जिन्होंने लिया है, ठीक है ना, चाहे मेन सब्जेक्ट के रूप में लिया हो, चाहे आपने फोर्थ सब्जेक्ट के रूप में लिया हो, लेकिन उनको यही सिलेबस पढ़ना है, यही आठ यूनिट इनको पढ़ने को मिलेंगी। और जनरल और लिटरेचर का अब जो डिफरेंस था वो पूर्ण रूप से समाप्त हो गया है। तो आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। ये वीडियो आपको बहुत मदद देगा आपके आगामी परीक्षा के लिए, आपकी तैयारी के लिए। और मेरे, मैं आपको लगातार वीडियोस दे रहा हूँ आपके सिलेबस से संबंधित, इसी प्रकार से मैं वीडियो और आपको देता रहूँगा। ये पूरा सिलेबस मैं आपको पूर्ण रूप से कराने का प्रयत्न करूँगा और कराऊँगा, ठीक है ना। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।